यहू, तो हम कह रहे थे daily mental health facts, day by day हम लोग record कर रहे थे, वो आता है push-up challenge में, push-up challenge था जून 2021 में, जिसमें 3000 push-ups करने थे in the span of 25 days, जो रिप्रेजेंट करता है, यह जो number 3318, जो 3000 push-ups है, वो रिप्रेजेंट करता है number of suicides, जो हुए year 2019 में, year 2019 में, तो push-up challenge मैंने complete किया, हर दिन वो एक graph के थ्रू बताया गया कि कितने number of push-ups करने थे, और फिर जैसे जैसे में करते गया, मतलब, actual push-ups के numbers यहाँ पे आते गए, add होते गए, तो यह push-up challenge मैंने complete कर लिया है, और हम लोग push-up challenge के mental health facts discuss कर रहे हैं, हर दिन एक एक video बना कि, day number 20, day number 20, एक rest day था, उसमें push-ups नहीं करने थे, आप यहाँ पे भी graph में देखोगे, तो day number 20 में कोई push-ups नहीं थे, तो कुछ नहीं किया, फिर बचे सिर्फ आखरी के 5 दिन, तो हम जाते हैं day number 21 के fact पे, तो 21, मतलब, मैं बस summary बता रहा हूं, कि यह कहना कह जाता है, कि हम लोग जिस तरह का खाना खाते हैं, उस तरह से हमारा mood change होता है, या फिर उस तरह से, ओके, यह mood change हो गया, बहुत ही end product हो गया, सोच लोग क्या होता है, कि हम सुभो सुभो उठे, बहुत लोग क्या बोलते हैं, कि हमको coffee चाहिए, काफी के बिना दिन शुरू नहीं होता है, तो मतलब काफी में क्या होता है, निकोटीन होता है, और कुछ लोग शुगर लेता है, तो वो शुगर ब्लेड स्रीम में आता है, तो इंस्टंट छटके वाली energy मिलती है, तो क्योंकि शुकर अल्रेडी ब्लड में डिजॉल्व होता है, तो जो ब्लड में glucose की मातरा है, वो बढ़ रहाती है, और उसके कारण बहुत ही energy लगती है, लेकिन जैसी energy का spike कम हो जाता है, फिर आप देखोगे एक दो घंटे बाद, जो बंदा होई, जिसको सुबर सुबर काफी चाहिए, वो एक दो घंटे बाद थोड़ा स्लो हो जाता है, वैसे ही, अगर हम लोग दो पहर में जब खाना खाली है, तो नीन दाती है, तो मतलब बाइड डिफॉल्ट यह है कि लाइक, जब energy लगती है, food digestion में, वो digest होके, फिर शुगर दिर बॉड़ी में आता है, फिर शाम को अजनक से, लाइक, एंड टाइम में हमको थोड़ा energy type फील होता है, जब बुड़ कोस लेवल नॉर्मल हो गया, तो यह कहना चाहता है, कि इन जनरल, मतलब जो नंबर आज का 125 push-ups का रखा है, इन जनरल, अगर हमें जो बलड शुगर का लेवल है, मतलब ग्लाइ अगर वो 125 पर डे रहा, तो लाइक, लाइक, नॉर्मल चलेगी, हम लोग कम डिप्रेशन में रहेंगे, ऐसे स्पाइक स्पाइक नहीं रहेगा, लेकिन एनरजी वग्रेट टाइप ठीक रहेगी, तो इसके लिए, फूड जो है, वो मिक्स करके खाना चाहिए, जो ग्लाइक ग्लाइकमिक इंडेक्स है, यहनों नहीं चे वेबसाइट देरा की है, तो वो ग्लाइकमिक इंडेक्स को किस तरह से कंट्रोल करके किस तरह से हल दिखाते हैं, वो एक एक इंफोमेशन है, आज के दिन पर, तो जब मैंने स्टाइक में जिम अगरे जान किया था, तब लोग बोलते थे, कि लाइक वो टीडी टोटल डेली इंटेक को मैनेज करते हुए फूट खा, लेकिन ये एक बहुती डिफरेंट अप्रोच है, जिसमें लोग कहता है, कि अगर अगर मेंटल हेल्थ पे फोकस करना है, फिजिकल हेल्थ पे वो डेफिनेटली टोटल डेली इंटेक के हिसाब से, फूट खा लेकिन मेंटल हेल्थ के हिसाब से, आपको गलाइकमिक लोड के हिसाब से खाना खाना चाहिए, ताकि जब आपको मेंटल हेल्थ जाधा चाहिए और कम चाहिए, या फिर अगर आपको समानतर रखनी है, तो उसके हिसाब से, क्या कहता है, हमको खाना काना चाहिए तो यह आज का mental health fact था day number 21 का जिसमें बहुत ही कम 125 पुछ अप्स करने थे easy था यह वाला दिन तो यह कुछ नहीं चीज़ सीखने मिली एक नया अप्रोच खाने को देखने का और कौन से-कौन से फूड चूस करने का है हम ऐसे ही कोई और चार facts के साथ मिलते हैं अगले चार वीडियो में तो मिलते हैं अगले दिन या अगले वीडियो में या अगली जिन्देगी में जो पहले आजाए चला बाबाए